चलिए अब हम जानते हैं प्रथम कोटि अभिक्रिया के समाकलित दर समीकरण का ग्राफी निरूपण। इसके लिए हम प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए जो दर समीकरण है, यहाँ पर L N A is equal to minus K T plus L N A naught ये लेते हैं और आप देखेंगे कि ये जो समीकरण है यह सरल रेखा समीकरण y is equal to M X plus C के बिल्कुल समतुल्य है। तो इस तरह से हम y axis पर यदि एल एन ए लेते हैं और x axis पर समय t को लेते हुए ग्राफ खींचते हैं तो हमें इस प्रकार का एक नेगेटिव स्लोप, घटता हुआ ग्राफ प्राप्त होता है। ये नेगेटिव स्लोप ये जो है वह माइनस के को दर्शाता है और माइनस के यहाँ पर नेगेटिव है, इसीलिए हमें यहाँ पर एक नेगेटिव स्लोप प्राप्त हो रहा है। साथ ही यहाँ पर जो इंटरसेक्ट है, ये जो अंतःखंड है, वह एल एन ए नॉट को दर्शाता है। तो इस तरह से हम इस प्रकार का जो ग्राफी निरूपण करके चूंकि स्लोप की वैल्यू हम आसानी से निकाल सकते हैं और इस तरह से हम यहाँ पर टेंजेंट का मान ज्ञात करके k की वैल्यू प्राप्त कर सकते हैं। इसी तरह से प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए जो दूसरा वेग स्थिरांक का समीकरण है k is equal to two point three zero three by T log A naught by A, इस समीकरण को भी का भी हम ग्राफी निरूपण प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए हम यहाँ पर L N A naught by A is equal to K T by two point three zero three इस तरह से इसको परिवर्तित कर देते हैं और यहाँ पर हम जो समी ग्राफ खींचेंगे वह होगा L N A naught by A, इसको हम वाई एक्सिस पर लेंगे और एक्स एक्सिस पर समय को लेते हुए ग्राफ खींचते हैं। यहाँ पर जब हम इसको आ, आ, सरल रेखा समीकरण से समतुल्य करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर y is equal to M X के समतुल्य यहाँ पर हमें आंकड़े दिखाई दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो प्लस सी के लिए यहाँ पर यानी कि जो इंटरसेक्ट वाला पार्ट है वो यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। इसका मतलब है कि इस प्रकार का जो ग्राफ होगा इसमें हमें अंतःखंड प्राप्त नहीं होगा और इस तरह से ये एक बढ़ता हुआ पॉजिटिव स्लोप दिखाएगा जो कि यहाँ पर वेग स्थिरांक के धनात्मक मान को इंगित करता है। तो जो स्लोप होगा वह k by two point three zero three की वैल्यू बताएगा और इस तरह से स्लोप की ढाल निकालकर टेन थीटा की गणना करके हम इस अभिक्रिया के द्वारा, इस ग्राफ के द्वारा k की वैल्यू प्राप्त कर सकते हैं।
तो इस तरह से हम देखें कि ग्राफी निरूपण के द्वारा, समाकलित दर समीकरण के ग्राफी निरूपण के द्वारा हमें के की वैल्यू वेग स्थिरांक के मान को प्राप्त करने में आसानी हो जाती है। आइए अब अब हम कुछ उदाहरण देखते हैं प्रथम कोटि अभिक्रिया के। इसमें सबसे पहले है एथीन का हाइड्रोजनीकरण। एथीन जिसका सूत्र C2H4, जब इसका हाइड्रोजनीकरण किया जाता है तो हमें यहाँ पर एथेन प्राप्त होता है। यहाँ पर जो वेग है, अभिक्रिया की दर है, वो केवल एथीन की सांद्रता के समानुपाती होती है। यानी कि इस अभिक्रिया के लिए यदि हम वेग समीकरण लिखें तो ये होगा वेग बराबर के सी टू एच फोर की कंसंट्रेशन की घात एक। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो अभिक्रिया है वो केवल एथीन के कंसंट्रेशन के एक घात के पर निर्भर कर रही है, इसलिए ये प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। इसी तरह से हम देखें कि जितनी भी बैक्टीरिया की वृद्धि या विनाश से संबंधित जो प्राकृतिक प्रक्रिया है, रासायनिक अभिक्रिया है, वह भी प्रथम कोटि की अभिक्रिया होती है। इसके अलावा आप जानते हैं कि जितनी भी रेडियो एक्टिव अभिक्रियाएं हैं, यानी कि या तो फिर वो प्राकृतिक हो या फिर कृत्रिम रेडियो एक्टिव अभिक्रियाएं जो होती हैं, वह भी सभी प्राथमिक प्रथम कोटि की अभिक्रियाएं कहलाती हैं। क्योंकि आप जानते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया में यहाँ पर जितने भी रेडियो एक्टिव तत्व होते हैं उसमें केवल एक ही अभिकारक होता है और जिसका लगातार होता रहता है और वो एक स्थायी नाभिक में कन्वर्ट हो जाता है।
विघटन।
उदाहरण के लिए यदि हम लें यहाँ पर रेडियम, रेडियम जिसका परमाणु क्रमांक होता है 88 और परमाणु भार होता है 226। इसका जब रेडियो एक्टिव विघटन होता है, इसमें से अल्फा कण बाहर निकलते हैं, तो यह एक दूसरे नाभिक रेडॉन 86 और 222 एटॉमिक मास इसमें यह कन्वर्ट हो जाता है। तो यह जो अभिक्रिया होती है यह यहाँ पर रेडियम के कंसंट्रेशन पर निर्भर करती है और इसीलिए यह प्रथम कोटि की अभिक्रिया होती है। इसके अलावा हमने देखा नाइट्रोजन पेंटॉक्साइड का वियोजन। नाइट्रोजन पेंटॉक्साइड का वियोजन भी प्रायोगिक रूप से ये देखा गया है कि इसका जो रेट ऑफ रिएक्शन है, अभिक्रिया की दर है, वह नाइट्रोजन पेंटॉक्साइड के एक घात पर निर्भर की सांद्रता के एक घात पर निर्भर करती है। तो इस तरह से यह भी प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। इसके अलावा हाइड्रोजन परऑक्साइड का वियोजन, हाइड्रोजन परऑक्साइड वियोजित होकर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में परिवर्तित होती हैं। यहाँ पर भी जो अभिक्रिया की दर होती है वह हाइड्रोजन परऑक्साइड की सांद्रता पर निर्भर के एक घात पर निर्भर करती है, इसलिए यह भी प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। इसके अलावा भी हम और उदाहरण दे सकते हैं।
जैसे एस्टर का जल अपघटन, ये भी प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, या फिर इक्षु शर्करा का प्रतिलोमन, ये भी प्रथम कोटि की अभिक्रिया होती है। लेकिन ये जो प्रथम कोटि की अभिक्रियाएं हैं, इनमें ये कुछ विशेष प्रकार की अभिक्रियाएं हैं जिसका बारे में हम आगे जानेंगे। अब हम जानते हैं अर्ध आयुकाल, अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल, और इसमें हम पहले शून्य कोटि अभिक्रिया का अर्धायुकाल जानेंगे और उसके बाद जानेंगे प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयुकाल का व्यंजक। अर्ध आयुकाल किसी भी अभिक्रिया में प्रारंभिक सांद्रता के आधे होने में जितना समय लगता है उसे हम अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल कहते हैं और इसे टी हाफ के द्वारा प्रदर्शित करते हैं।
अभिकारक की।
मान लीजिए किसी अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता 100% है और वह परिवर्तित होकर 50% रह जाती है, तो इस 100% से 50% तक परिवर्तित होने में जितना समय लगता है उसे हम उस अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल कहते हैं। अब हम शून्य कोटि के अभिक्रिया के अर्ध आयुकाल के लिए व्यंजक प्राप्त करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए जो वेग स्थिरांक समीकरण है उसको लेंगे। वेग स्थिरांक समीकरण ये क्या था? K is equal to A naught minus A by T। इस समीकरण में यदि हम t के स्थान पर t हाफ लें, यानी कि अर्ध आयु काल के रूप में लें, और जो इसकी सांद्रता है A, t समय के पश्चात जो रिमेनिंग सांद्रता यानी कि A है उसे हम A नॉट बाई टू, क्योंकि A नॉट क्या है? प्रारंभिक सांद्रता, और t समय के पश्चात जो सांद्रता है वो प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह गई, इसलिए हम इसे लेंगे A नॉट बाई टू, और ये दोनों के मानों को हम समीकरण में रखते हैं। तो यहाँ पर समीकरण हमें क्या प्राप्त हो जाएगा? A is equal to A naught minus half A naught by T half. अब यहाँ पर इसको ए नॉट को हम कॉमन निकाल लेते हैं तो हमारे समीकरण हो जाएगा K is equal to A naught और ये हो जाएगा one minus one by two by T half, और इसे हम कैलकुलेट करेंगे, वन में से वन माइनस माइनस हो गया तो यहाँ पर हमारे पास बचता है वन बाय टू। तो यहाँ पर और साथ ही हम यहाँ पर के और को पक्षांतर कर देते हैं, है ना, तो यहाँ पर टी हाफ हमने इधर ले लिया, तो T half is equal to one by two A naught by K, ये समीकरण हमें प्राप्त हो जाता है। और यह अर्ध शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु काल का समीकरण है।
इस समीकरण को भी यदि हम देखें तो यह समीकरण भी सरल रेखा समीकरण y is equal to m x plus c के समतुल्य है। यहाँ पर जो y है वह t half को इंगित करता है, यानी कि हम इस, इस पर जब ग्राफ खींचें तो हमें सरल रेखा प्राप्त होगी। इसमें हम टी हाफ को y axis पर लेकर तथा यहाँ पर कंसंट्रेशन जो प्रारंभिक कंसंट्रेशन ए नॉट है उसको एक्स एक्सिस पर लेकर ग्राफ खींचते हैं तो हमें जो स्लोप है वह पॉजिटिव स्लोप, बढ़ता हुआ स्लोप इस प्रकार प्राप्त होता है और यह स्लोप जो है वह वन बाई टू के की वैल्यू को दर्शाता है। यानी कि इस प्रकार से जब हम देखें तो ये ग्राफ से स्पष्ट होता है कि शून्य कोटि अभिक्रिया में यहाँ पर जो टी हाफ है यानी कि अर्ध आयुकाल, अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल है वह प्रारंभिक अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता के समानुपाती होता है। यानी कि जबकि हमने शून्य कोटि अभिक्रिया की जो डेफिनेशन है उसमें हमने जाना है कि जो शून्य कोटि अभिक्रिया होती है उसमें अभिक्रिया का वेग अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता से स्वतंत्र होता है, लेकिन यहाँ पर शून्य कोटि की अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल यह प्रारंभिक सांद्रता के समानुपाती होता है। जैसे जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सांद्रता बढ़ रही है, अर्ध आयुकाल का मान भी बढ़ रहा है। जबकि यहाँ पर अब देखें कि जो वेग स्थिरांक है तो टी हाफ अर्ध आयुकाल वेग स्थिरांक के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी कि यहाँ पर k की वैल्यू जिस प्रकार से बढ़ेगी, तेज होगी, अर्ध आयुकाल का मान कम होता जाएगा। और हम जानते हैं जब k की वैल्यू बढ़ेगी तो अभिक्रिया की दर भी बढ़ेगी। यानी कि इससे निष्कर्ष निकल रहा है कि जब अभिक्रिया की वेग अधिक होगी, अभिक्रिया की दर अधिक होगी, रेट ऑफ रिएक्शन अधिक होगा, तो अर्ध आयुकाल का मान कम हो जाएगा। तो इस तरह से हमने शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए अर्ध आयुकाल के व्यंजक को प्राप्त किया। अब हम प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयुकाल के लिए व्यंजक प्राप्त करेंगे। इसके लिए पुनः हम जो प्रथम कोटि अभिक्रिया है उसके लिए वेग स्थिरांक समीकरण को लेते हैं। ये होता है k is equal to two point three zero three by T log A naught by A। यहाँ पर भी हम उसी तरह से t की जगह पर t हाफ लेते हैं तथा जो कंसंट्रेशन, रिमेनिंग कंसंट्रेशन है या t समय के पश्चात जो कंसंट्रेशन A है उसके स्थान पर हम A naught by two लेते हैं।
अब यहाँ पर ये दोनों के मान हम समीकरण में रखते हैं तो यहाँ पर हमें मिलेगा k is equal to two point three zero three by T half log A naught by A naught by two. अब यहाँ पर ए नॉट और ए नॉट दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे और जो टू है वो ऊपर आ जाएगा, तो समीकरण मिल जाएगा k is equal to two point three zero three by T half log two. यहाँ पर हम पुनः k को पक्षांतर कर देते हैं, k को नीचे ले आते हैं और टी हाफ को ऊपर ले आते हैं। तो टी हाफ यानी कि हमें अर्ध आयु काल पता करना है, तो T half is equal to two point three zero three by K log two, ये इक्वेशन मिल गया। और यहाँ पर हम लॉग टू इसकी वैल्यू रख देते हैं। लॉग टू की वैल्यू मैंने शुरू में बताया था आपको, ये होती है zero point three zero one, ये वैल्यू यहाँ पर रख दिए। तो इस तरह से वैल्यू रखने के बाद जब हम कैलकुलेट करते हैं तो हमें प्रथम कोटि के अर्ध आयु काल यानी कि टी हाफ के लिए जो व्यंजक मिल रहा है वो है T half is equal to zero point six nine three by K. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसमें कहीं पर भी आपको कंसंट्रेशन, सांद्रता दिखाई नहीं दे रही है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु काल है वह एक स्थिरांक होता है, क्योंकि यहाँ पर zero point six nine three by K, K भी एक स्थिरांक है और ये एक निश्चित संख्या है। तो यहाँ पर प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु काल एक स्थिरांक होता है, यानी कि इसका प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है। जबकि हमने देखा कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया में जो वेग स्थिरांक
का मान प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर करता है।
और इस तरह से प्रथम कोटि की अभिक्रिया के अर्ध आयु काल के द्वारा हम यहाँ पर यदि k की वैल्यू यदि हमें पता हो तो हम टी हाफ की वैल्यू पता कर सकते हैं, और यदि टी हाफ की वैल्यू पता हो, अर्ध आयु काल की वैल्यू पता हो, तो हम k वेग स्थिरांक की गणना कर सकते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जहाँ शून्य कोटि की अभिक्रिया में अभिक्रिया की दर सांद्रता से स्वतंत्र होती है, वहीं इसके अर्ध आयु काल का मान सांद्रता के समानुपाती होता है। दूसरी ओर प्रथम कोटि की अभिक्रिया में जो अभिक्रिया की दर है वह सांद्रता के एक घात के समानुपाती होती है, जबकि इसकी जो अर्ध आयु काल है उसका मान सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है। चलिए इसे और अच्छे से समझने के लिए हम कुछ आंकिक प्रश्न करते हैं। यहाँ पर प्रश्न दिया है एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का मान यहाँ पर दिया हुआ है छः दशमलव नौ तीन गुणे दस की घात ऋण तीन प्रति मिनट। इस अभिक्रिया के लिए हमें अर्ध आयु काल की गणना करनी है। तो यहाँ पर आप अर्ध आयु काल का जो प्रथम कोटि की अभिक्रिया है उसके सूत्र का इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पर हो जाएगा T half is equal to zero point six nine three by K. यहाँ पर k की वैल्यू हमें दी हुई है तो हम k की वैल्यू को यहाँ पर रखते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा T half is equal to zero point six nine three by six point nine three into ten to the power minus three. इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो टी हाफ हमें प्राप्त होता है हंड्रेड मिनट। तो इस तरह से यहाँ पर टी हाफ की वैल्यू आप पता कर सकते हैं। इसी तरह से एक दूसरे प्रकार की प्रश्न लेते हैं। यहाँ पर आप देखें कि प्रश्न है प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का मान यहाँ पर यानी कि k की वैल्यू दी गई है, ये है zero point zero one six पर मिनट। और कहा जा रहा है कि इस अभिक्रिया के 80% पूर्ण होने में लगने वाले समय की गणना कीजिए। तो यहाँ पर हम पहले बता दें कि जो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का समीकरण है वह है k is equal to two point three zero three by T log A naught by A. यहाँ पर हमने पहले ही बताया था कि जो ए नॉट है वह प्रारंभिक सांद्रता है, यानी कि 100% सांद्रता है जब अभिकारक जो अभिक्रिया शुरू हो रही है उस समय, और जो नीचे दिख रहा है ए है, कंसंट्रेशन ऑफ ए है, वह दर्शाता है कि टी समय के पश्चात सांद्रता कितनी बची है। तो यहाँ पर हम ए की जगह पर 100% लेंगे, जबकि नीचे जो ए की सांद्रता है ए नॉट की जगह पर 100% लेंगे, जबकि ए की जगह पर हम 100 माइनस एटी, क्योंकि 80% अभिक्रिया पूर्ण हो चुकी है, यहाँ पर रखेंगे, तो 100 माइनस एटी परसेंट लेंगे। तो इसको हम वैल्यू को सभी यहाँ पर रखते हैं। के की वैल्यू सबसे पहले रख देते हैं। के की वैल्यू है zero point zero one six is equal to two point three zero three by T log A naught की जगह पर 100 आ जाएगा और ए की जगह आएगा 100 माइनस एटी, तो 100 माइनस एटी is equal to हो गया 20। अब यहाँ पर नीचे लग देते हैं हम फिर से zero point zero one six is equal to two point three zero three by T log hundred by twenty. अब 100 और ट्वेंटी ये कैंसिल होगा तो हमें मिलेगा 5। तो इक्वेशन हो गया zero point zero one six is equal to two point three zero three by T log five. अब यहाँ पर लॉग फाइव की वैल्यू रखनी होगी और लॉग फाइव की वैल्यू होती है zero point six nine eight. तो यहाँ पर लॉग फाइव की वैल्यू रख देते हैं। यहाँ पर अब हम t, क्योंकि हमें पता करना है t, तो t को हम ऊपर ले आते हैं और k जो है वेग स्थिरांक उसको नीचे पक्षांतर कर देते हैं और उसकी वैल्यू यहाँ पर रखेंगे। तो हमें मिलेगा t is equal to two point three zero three by zero point zero one six into log की वैल्यू, लॉग फाइव की वैल्यू zero point six nine eight. और इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो हमें टाइम जो प्राप्त होगा, समय, वो मिलेगा हंड्रेड मिनट। तो इस तरह से यदि हमें के की वैल्यू दी गई है तो हम टी के वैल्यू निकाल सकते हैं। हमें प्रारंभिक सांद्रता और अंतिम सांद्रता पहले पता करना होगा और उसके बाद हम समय की गणना कर सकते हैं। तो इस तरह से जितने भी यहाँ पर हम देखें कि फार्मूले हैं, है ना, जितने भी सूत्र हैं, ये हमें अच्छी तरह से याद रहने चाहिए और इनका उपयोग करके हम आंकिक प्रश्न आसानी से कर सकते हैं। अभी तक हमने रासायनिक अभिक्रिया को प्रभावित करने वाले कारकों तथा रासायनिक अभिक्रिया की दर को सैद्धांतिक रूप से जाना। हमने पढ़ा है कि रासायनिक अभिक्रिया की दर को प्रायोगिक रूप से ज्ञात किया जाता है। तो इस तरह से मान लीजिए किसी रासायनिक अभिक्रिया की दर पर सांद्रता का क्या प्रभाव पड़ता है या ताप का क्या प्रभाव पड़ता है या दाब का क्या प्रभाव पड़ता है, ये हमें ज्ञात करना है तो उसे हमें प्रायोगिक रूप से ज्ञात करना होता है। जैसे कि मान लीजिए रासायनिक अभिक्रिया की दर पर सांद्रता के प्रभाव का अध्ययन करना है, तो इसके लिए हम जो अलग-अलग अभिकारक होते हैं उनमें से किसी एक अभिकारक की सांद्रता को स्थिर रखते हुए दूसरे अभिकारक की सांद्रता में होने वाले परिवर्तन को मापकर अभिक्रिया की दर को ज्ञात कर सकते हैं। अब यहाँ पर जब हम अभिक्रिया की दर को सांद्रता के प्रभाव के द्वारा ज्ञात करेंगे तो उस समय ऐसे कोई रासायनिक अभिक्रिया का जो अभिक्रिया मिश्रण है उसके किसी ऐसे गुण को हमें ज्ञात करना पड़ता है या उसमें होने वाले परिवर्तन को देखना पड़ता है जो कि अभिक्रिया के साथ-साथ, पूरी अभिक्रिया के साथ-साथ परिवर्तित होता है। जैसे कि अभिक्रिया जब हम शुरू कर रहे हैं तो रंग कुछ और है और अभिक्रिया जैसे जैसे आगे बढ़ती जा रही है तो रंग में परिवर्तन होता है। तो रंग में होने वाले परिवर्तन के द्वारा हम अभिक्रिया की दर को माप सकते हैं।
या हम सांद्रता में परिवर्तन के द्वारा अभिक्रिया की दर को माप सकते हैं। यदि समय के साथ अभिक्रिया में की आयतन में परिवर्तन होता है तो आयतन को मापकर हम अभिक्रिया की दर को ज्ञात कर सकते हैं। इसी तरह से यदि समय के साथ तापमान में अभिक्रिया मिश्रण के तापमान में परिवर्तन होता है तो उसके द्वारा हम अभिक्रिया की दर को माप सकते हैं। इसके अलावा भी यदि हम पीएच के द्वारा यदि अभिक्रिया मिश्रण अभिक्रिया आगे बढ़ रही है और समय-समय पर हम समय निश्चित अंतराल पर अभिक्रिया मिश्रण के पीएच को मापकर भी हम अभिक्रिया की दर को माप सकते हैं। तो चलिए हम ऐसे ही एक रासायनिक अभिक्रिया के अभिक्रिया की दर को ज्ञात करते हैं और इसमें हम ज्ञात करेंगे कि सोडियम थायोसल्फेट की जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ क्रिया होती है तो उस अभिक्रिया पर सांद्रता का क्या प्रभाव पड़ता है। और इस अभिक्रिया की दर को मापने के लिए जो हम अभिक्रिया मिश्रण के गुण को चूज करेंगे वो होगा रंग में परिवर्तन। तो इसे हम देखें कि जब हम सोडियम थायोसल्फेट की क्रिया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ कराते हैं तो आप देख रहे हैं यहाँ पर सोडियम क्लोराइड बन रहा है, सल्फर डाइऑक्साइड बन रही है, जल बन रहा है तथा सल्फर अवक्षेप के रूप में हमें प्राप्त होता है। तो जैसे जैसे हम सोडियम थायोसल्फेट में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को मिलाते हैं और यहाँ पर जो सल्फर है यह अवक्षेप के रूप में प्राप्त होता है। तो वास्तव में इस अभिक्रिया में जो हम मापने जा रहे हैं वह देखेंगे कि यहाँ पर सल्फर के अवक्षेपण की दर क्या है। और यहाँ पर हम सोडियम थायोसल्फेट की सांद्रता में परिवर्तन करेंगे जबकि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की सांद्रता को हम स्थिर रखेंगे। और नापने के लिए जो हमने गुण चूज किया है वह होगा सल्फर के अवक्षेपण की दर किस प्रकार से होगी, क्योंकि जैसे ही यहाँ पर जब हमारा जो अभिक्रिया मिश्रण प्रारंभ में होगा वह रंगहीन होगा और जैसे ही यहाँ पर सल्फर अवक्षेपित होता है, क्योंकि सल्फर यहाँ पर कोलाइड के रूप में प्राप्त होगा, सल्फर का कोलाइड सॉल्यूशन बन जाता है उसके अवक्षेपित होने के साथ ही, जिससे कि जो अभिक्रिया मिश्रण है वो रंगहीन से दुधिया हो जाता है। और हम इसी गुण का मापन करके सोडियम थायोसल्फेट पर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की क्रिया कराने पर सोडियम थायोसल्फेट की सांद्रता परिवर्तन से अभिक्रिया की दर पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका मापन करते हैं। तो चलिए हम एक्टिविटी के द्वारा इसे अच्छी तरह से समझते हैं।
तो अभी हम प्रयोग के द्वारा सोडियम थायोसल्फेट और HCl के बीच होने वाली अभिक्रिया पर सांद्रता के प्रभाव का अध्ययन करेंगे। इसके लिए हमने सोडियम थायोसल्फेट का 0.1 मोलर सॉल्यूशन लिया है और HCl का 1 मोलर सॉल्यूशन लिया है। इसके अलावा हमें डिस्टिल वाटर की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए हमने कोनिकल फ्लास्क 100 ml के लिए हैं और ये चार कोनिकल फ्लास्क हैं। साथ ही हमने मेजरिंग सिलेंडर लिया हुआ है। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक अभिकारक की सांद्रता को स्थिर रखेंगे, यानी कि HCl की सांद्रता को स्थिर रखेंगे, जबकि सोडियम थायोसल्फेट की सांद्रता में हम परिवर्तन करेंगे। और इसके लिए सबसे पहले हम सोडियम थायोसल्फेट के अलग-अलग सांद्रता के विलयन बनाएंगे। तो इसके लिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्लास्क नंबर वन में हम 10 ml सोडियम थायोसल्फेट लेते हैं। पहले फ्लास्क में हम 10 ml सोडियम थायोसल्फेट सॉल्यूशन ले रहे हैं। अब सेकंड नंबर के फ्लास्क में हम 20 ml सोडियम थायोसल्फेट लेंगे। यहाँ पर ये 10 ml डाल दिया हमने। इसके बाद 10 ml, ये 20 ml सोडियम थायोसल्फेट डाला। अब फ्लास्क नंबर थ्री पे हम 30 ml सोडियम थायोसल्फेट लेंगे। ये 10 ml, आप बड़ा फ्लास्क लेकर मेजरिंग सिलेंडर लेकर सीधे 30 ml भी नाप सकते हैं। इस तरह से तीसरे फ्लास्क में हमने 30 ml ले लिया है और अब चौथे फ्लास्क में हम 40 ml सोडियम थायोसल्फेट सॉल्यूशन ले रहे हैं। ये 40 ml सोडियम थायोसल्फेट सॉल्यूशन हमने लिया। अब इसके बाद हम पहले वाले फ्लास्क में डिस्टिल वाटर डालेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर 10 ml सोडियम थायोसल्फेट लिया है और हमें जो टोटल वॉल्यूम है वो सभी भी फ्लास्क के 50 ml करने हैं। तो पहले वाले में हम 40 ml डिस्टिल वाटर डालते हैं। इसे हम सीधे दूसरे में हमने 20 ml सोडियम थायोसल्फेट लिया था, इसलिए अब हम यहाँ पर 30 ml डिस्टिल वाटर डालेंगे। तीसरे फ्लास्क में हमने 30 ml लिया था, इसलिए हम 20 ml डिस्टिल वाटर इसमें डालेंगे, जिससे वॉल्यूम 50 ml हो जाए। और चौथे फ्लास्क में हम केवल 10 ml डिस्टिल वाटर डालेंगे, जिससे कि वॉल्यूम 50 ml हो जाए। अब यहाँ पर सभी के वॉल्यूम समान हो गए हैं और अभी यहाँ पर हमें रिएक्शन करानी है और इसके लिए हम सभी में HCl सॉल्यूशन,
एक मिनट फिर से रिपीट करें फोर्टी एम एल वाला एक मिनट।
अभी सभी फ्लास्क में 50 ml,
जो कितना कितना क्या क्या डाला वहाँ से लीजिए। हाँ हो गया रख दिए। उसके बाद उसके बाद से।
अब सभी फ्लास्क में सोडियम थायोसल्फेट का जो सॉल्यूशन है, विलयन है, वो 50 ml हो गया है, लेकिन यहाँ पर सांद्रता सभी फ्लास्क की भिन्न-भिन्न है। सबसे जो तनु विलयन होगा वो फ्लास्क नंबर 1 का होगा, क्योंकि इसमें हमने केवल 10 ml सोडियम थायोसल्फेट डाला है, दूसरे में 20 डाला है, तीसरे में 30 और चौथे में 40 ml सोडियम थायोसल्फेट डाला है। तो जो फ्लास्क नंबर 4 है वो सबसे कंसंट्रेट है। अब हम यहाँ पर सभी में 10 ml HCl की डालेंगे। यहाँ पर हमने सोडियम थायोसल्फेट की सांद्रता भिन्न-भिन्न रखी है, लेकिन HCl की सांद्रता हम सभी में समान रखेंगे। तो इसके लिए हम ये 10 ml, अ, का, अ, जो आपका माइक्रो बीकर होता है इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, या फिर हम यहाँ पर मेजरिंग सिलेंडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले और यहाँ पर जो कलर हम देखेंगे, जो डिसअपियर होने का कलर होगा उसको पहचानने के लिए जैसे ही हमने, अ, अ, सोडियम थायोसल्फेट और HCl की क्रिया होगी, यहाँ पर, अ, जो आपको कलरलेस सॉल्यूशन दिख रहा है यह दुधिया हो जाएगा। और यही टाइम हमें देखना है कि सभी, अ, यहाँ पर फ्लास्क के नीचे हमने एक क्रॉस का चिन्ह लगाया हुआ है। जैसे ही सॉल्यूशन दुधिया हो जाएगा, क्रॉस का चिन्ह हमें दिखाई देना बंद हो जाएगा और वही टाइम हमें नोट करना है कि कितने समय में हमें नीचे रखा हुआ क्रॉस का चिन्ह, अ, दिखाई देना बंद हो जाता है। तो सबसे पहले हम बीकर नंबर, अ, फ्लास्क नंबर 1 में 10 M L H C L solution डालते हैं।
और जैसे ही हम इसमें HCl solution ऐड करेंगे, देखिए अभी हमें क्रॉस का चिन्ह दिखाई दे रहा है और ये HCl solution डालते ही हम यहाँ पर अपनी स्टॉप वॉच ऑन कर देते हैं और देखते हैं कि इस क्रॉस के चिन्ह को डिसअपियर होने में कितना समय लगता है।
एक मिनट ना, बात कर लूँ, बात करूँ कि बाद में करूँ?
देखिए जैसे जैसे सोडियम थायोसल्फेट और HCl के बीच अभिक्रिया हो रही है, सल्फर का अवक्षेप बनता जा रहा है, जिसके वजह से ये जो सॉल्यूशन है वह दुधिया होता जा रहा है। और देखिए क्रॉस का चिन्ह हमें धुंधला होता हुआ दिखाई दे रहा है। जैसे ही हमें क्रॉस का चिन्ह बिल्कुल, अ, दिखाई देना बंद हो जाएगा, वैसे ही हम अपने स्टॉप वॉच ऑफ कर देंगे और टाइम नोट कर लेंगे। और सभी को हमें ऊपर से, अ, और एक ही, अ, डायरेक्शन से देखना है। और ये देखिए हमारे क्रॉस का चिन्ह यहाँ पर, अ, पूरी तरह से डिसअपियर हो गया है और ये हमारा टाइम आया है 1 मिनट 11 सेकंड। तो ये हम टाइम यहाँ पर नोट कर लेंगे। अब हम इसी प्रक्रिया को दूसरे फ्लास्क के लिए अपनाते हैं। दूसरे फ्लास्क में भी हम 10 M L H C L solution हम फ्लास्क नंबर 2 में डालेंगे और इसमें लगने वाले टाइम को हम नोट करेंगे। और यहाँ पर मैंने अपना स्टॉप वॉच, अ, ऑन कर दिया है। देखिए सेकंड नंबर का जो फ्लास्क है उसमें हमने अधिक मात्रा में सोडियम थायोसल्फेट लिया है और इसीलिए इसमें अभिक्रिया की दर तेज़ी से हो रही है और यहाँ पर हमें ये केवल 28 सेकंड में, केवल 28 सेकंड में, अ, ये हमारा क्रॉस का चिन्ह डिसअपियर हो गया है। ये हम ये सभी, अ, जो टाइमिंग है उसको नोट करते जाएंगे और उसके बाद तीसरे फ्लास्क में हम 10 एम एल एच सी एल डालते हैं। सभी में सॉल्यूशन बिल्कुल समान मात्रा में होना चाहिए। तीसरे फ्लास्क का जो सॉल्यूशन है वो पहले से भी ज़्यादा कंसंट्रेट है और इसलिए अभिक्रिया देखते हैं कितने सेकंड में कंप्लीट होती है।
देखिए ये केवल 19 सेकंड में कलरलेस हो गया, जो क्रॉस का चिन्ह था वो दिखाई देना बंद हो गया है। तो जैसे जैसे अभी यहाँ पर कंसंट्रेशन बढ़ता जा रहा है वैसे अभिक्रिया जो है वह तीव्र गति से हो रही है। अब यही प्रक्रिया हम चौथे फ्लास्क के लिए करते हैं। इसमें भी हम 10 M L H C L solution डालते हैं। देखिए ये
13 सेकंड।
जो है क्रॉस का चिन्ह डिसअपियर हो गया है। अब यहाँ पर अभिक्रिया कंप्लीट हो गई है। तो आपने देखा कि पहले फ्लास्क में चूँकि सोडियम थायोसल्फेट का जो विलयन था काफ़ी तनु था और इसीलिए उसमें जब HCl की अभिक्रिया हो रही थी वहाँ पर रेट ऑफ रिएक्शन धीमा था, इसलिए कंप्लीट अभिक्रिया होने में जिसको हमने पहचाना क्रॉस के चिन्ह के डिसअपियर होने के टाइमिंग को देखकर, तो वो काफ़ी अधिक लंबा था। और जैसे जैसे यहाँ पर हम दूसरे, तीसरे और चौथे फ्लास्क की ओर बढ़ रहे हैं वैसे वैसे यहाँ पर सांद्रता अधिक होती गई और वहाँ पर अभिक्रिया की दर तीव्र हो गई और जिससे लगने वाला समय जो क्रॉस के चिन्ह के डिसअपियर होने वाला जो समय था वह कम होता गया। अब इस तरह से जब हम सांद्रता, यहाँ पर सोडियम थायोसल्फेट की सांद्रता और टी जो टाइमिंग हमने नोट किया है उसके बीच हम ग्राफ खींचेंगे। यदि हम देखें तो अब जिस अब दर से अभिक्रिया आगे बढ़ रही है, क्योंकि पहले वाले में अभिक्रिया की दर तीव्र है लेकिन टाइमिंग जो है वह अधिक मिला, लेकिन बाद में टाइमिंग कम होता जा रहा है, तो इसलिए हमें जो प्लॉट ड्रॉ करेंगे ग्राफ तो वो नेगेटिव आएगा, इसलिए जो ग्राफ हम लेंगे वो कंसंट्रेशन को एक्स एक्सिस पे लेते हुए टाइमिंग को हम वन बाई टी लेते हुए यहाँ पर ग्राफ प्लॉट करेंगे। तो इससे हमें जो ग्राफ मिलेगा वो बढ़ता हुआ ग्राफ होगा और उससे हमें पता चलेगा कि जैसे जैसे कंसंट्रेशन बढ़ती चली गई वैसे वैसे अभिक्रिया की दर में भी वृद्धि होती गई। तो इस तरह से सांद्रता के प्रभाव का अध्ययन हम अभिक्रिया की दर पे कर सकते हैं। इन्हीं अभिकर्मकों का उपयोग करते हुए आप एक और प्रयोग कर सकते हैं जिसमें आप अभिक्रिया की दर पर ताप के प्रभाव का अध्ययन कर सकते हैं। इसके लिए हमें सिर्फ एक ही सॉल्यूशन लेने की ज़रूरत होगी। हम एक ही सॉल्यूशन को चार फ्लास्क में ले सकते हैं और यहाँ पर हम केवल तापमान बदलते जाएंगे। पहले वाले बीकर को हम आ, कम रूम टेम्परेचर पर लेते हैं, उसके बाद हम बीकर को थोड़ा के सॉल्यूशन को गर्म करेंगे जिससे टेम्परेचर बढ़ जाए और फिर से यह अभिक्रिया HCl के साथ कराएंगे। फिर तीसरे वाले बीकर का तापमान हम और बढ़ा देंगे और उसके बाद उसमें HCl की क्रिया कराएंगे। तो इससे भी हमें रासायनिक अभिक्रिया की दर पर ताप के प्रभाव का अध्ययन का, का क्या होता का पता चल जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर हमने एक एक्टिविटी के माध्यम से रासायनिक अभिक्रिया की दर पर सांद्रता के प्रभाव का अध्ययन किया है।